Hello and welcome to TheGeoecologist GS। मैं हूं डॉक्टर कृष्णानंद और आप देख रहे हैं हमारा एनसीईआरटी सीरीज, जिसमें अभी हम class 12th का जो एनसीईआरटी है इंडियाज People and Economy, उससे डिस्कस कर रहे हैं। तो आज इस वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 7 को कवर करने वाले हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके वन शॉट रिविजन के लिए। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखिए, जिसमें हम लोग इंडिया के transport and communication सेक्टर को डिस्कस करेंगे और बिटवीन द लाइन्स भी देखेंगे कि एनसीईआरटी में क्या-क्या बातें कही गई हैं, जो कि बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपने अब से पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में चले जाइए, वहां पे आपको सारी की सारी एनसीईआरटी की प्लेलिस्ट्स बनी हुई हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज do subscribe, ताकि आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज्वाइन भी जरूर कीजिएगा। तो आइए सीखते हैं इंडिया का transport and communication. तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है chapter number 7 transport and communication, और इसके पहले पैराग्राफ में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बातें कही गई हैं कि जैसा कि आप जानते हैं कि transport and communication जो होता है वो हमारे इकोनॉमी का लाइफ लाइंस होता है। तो किसी भी कंट्री के इकोनॉमी के लिए ये लाइफ लाइंस कहा जाता है, फैसिलिटेटर कहा जाता है, या आप कह लीजिए कनेक्टर कहा जाता है, जो कि हमें लिंकेजेस देता है, राइट। इसके बिना हम काम नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ दिखा गया है कि अगर आप कोई चीज को कंज्यूम करते हैं, कोई आइटम मंगवाते हैं, जैसे आजकल आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, तो क्या करते हैं, कैसे डिलीवरी आती है, तो आप देखते हैं कि प्रोडक्शन और कंजम्पशन को कौन लिंक करता है, यही transport and communication लिंक करता है, राइट। तो मार्केट को, कंज्यूमर को और प्रोड्यूसर को, राइट, ये लिंक करने वाली, जो फैसिलिटेट करने वाली चीजें हैं, यही है transport and communication. तो यही बात यहाँ कहा गया है। अब यहाँ दिया गया है कि हमारे को इसके डेली लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट इस्तेमाल करते हैं हम, और use of transport and communication depends upon our need to move things from one place, to move ideas even from one place to the other. तो ये ध्यान रखना है कि सिर्फ चीजें ही नहीं, हम आइडियाज को कैसे सर्कुलेट करेंगे, अपनी बात कैसे पहुंचाएंगे, तो उसके लिए कम्युनिकेशन जरूरी है। तो इसके लिए आप देखिए यहाँ पे एक फ्लो डायग्राम है, मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट पहले दिया गया है, फिर हम मींस ऑफ कम्युनिकेशन देखेंगे। तो land based transport, water based transport और एयर बेस्ड ट्रांसपोर्ट, ये तीन हो गया सेगमेंट। अब इसके अंदर लैंड में रोड ट्रांसपोर्ट और पाइपलाइन है इंपॉर्टेंट, और रेलवे लाइन इंपॉर्टेंट है। फिर वाटर में इनलैंड है और सी वाटर है जिसमें ओशनिक रूट है, और एयर में नेशनल और इंटरनेशनल एयर है। तो इसको एक एक करके थोड़ा देखते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आइए लैंड ट्रांसपोर्ट को देखते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है लैंड ट्रांसपोर्टेशन में, कि ये जो पाथवेज हम क्रिएट करते हैं रोड्स के अक्रॉस, जो आज आप देख रहे हैं, ये पुराने समय में नहीं था। पुराने समय में क्या होता था पता है आपको? रिवर का इस्तेमाल होता था ज्यादातर, राइट। तो रोड्स बहुत क्लियरली नहीं बने हुए थे, रोड्स का डेवलपमेंट बहुत बाद में देखेंगे, और जो बना भी वो कच्ची सड़क होती थी जिसको अनमेटल्ड रोड्स कहते थे इंडिया में। तो मेटल्ड रोड्स और रेलवेज का जो इन्वेंशन होता है वो मॉडर्निटी के आने के बाद, यानी मॉडर्न फेज ऑफ हिस्ट्री में आप देखेंगे इसका इस्तेमाल। फिर अभी आप रोपवेज, केबलवेज और पाइपलाइंस तक भी पहुंच चुके हैं।
लेकिन रोड ट्रांसपोर्ट इंपॉर्टेंट क्यों है इंडिया में? क्योंकि इंडिया में 62 लाख किलोमीटर से ऊपर तो रोड है। ये आपका एनुअल रिपोर्ट जो है आप देखेंगे 2021 का, इसका डेटा है यहाँ पे, राइट। और इंडिया में आप देखिए one of the second largest road networks in the world ये है हमारे पास। अब रोड जो है ना वो हमारे को सबसे इंपॉर्टेंट होता है शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल के लिए, राइट, गुड्स को और इंसानों को सबको ट्रांसपोर्ट करने के लिए। तो एक तो ये चीज इंपॉर्टेंट है। तो 85% of passenger and 70% of freight traffic जो है वो रोड्स के थ्रू ही कैरी करते हैं हम इंडिया में, और ये सूटेबल है शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल के लिए। अब यहाँ पे एक डू यू नो वाला सेक्शन दिया हुआ है जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हिस्ट्री से। वैसे हम हिस्ट्री के लेसन्स लेके आने वाले हैं फ्यूचर में, बट यहाँ पे देखिए शेर शाह सूरी ने ये बनाया शाही रोड, जो रॉयल रोड था, राइट। और इसको आप देखिए सोनार वैली है बंगाल में, उसको इंडस वैली से कनेक्ट किया, जिसको आज आप ग्रैंड ट्रंक रोड के नाम से जानते हैं, राइट। और ब्रिटिश ने इसका इस्तेमाल किया कोलकाता को पेशावर से कनेक्ट करके, राइट। तो ये अमृतसर और कोलकाता को कनेक्ट करता है आज के डेट में आप देखेंगे तो। तो ये कितना इंपॉर्टेंस हुआ और इस रोड पे कितने सारे और इंपॉर्टेंट सेटलमेंट्स क्रिएट हुए, क्या-क्या चीजें कनेक्ट हुई और इसका हिस्टोरिकल और मॉडर्न इंपॉर्टेंस भी है। तो ये देखिए कि इंपॉर्टेंट है कि रोड ट्रांसपोर्ट जो है वो वर्ल्ड वॉर टू के बाद और ज्यादा मॉडर्न हुआ। अब इसमें पहला सीरियस अटेम्प्ट जो आप देखेंगे मॉडर्न सेंस में क्रिएट करने का, वो 1943 में हुआ नागपुर प्लान में। इस प्लान में बहुत सारी बातें की गई थी, लेकिन इंप्लीमेंटेशन जो है वो थोड़ा ठीक से नहीं हो पाया, always because of lack of coordination between princely states and British India. तो इंडिपेंडेंट इंडिया में आप देखिए 20 ईयर रोड प्लान बनाया गया 1961 में, जिसमें रूरल रोड्स बड़े इंपॉर्टेंट थे, गांव के सड़कें, तो रूरल एंड रिमोट एरियाज को कनेक्ट करना था रोड से। अब यहां पे आप देखेंगे कि हमारे पास कंस्ट्रक्शन के आधार पे देखिए कि कितने सारे रोड्स आ गए हैं। तो आप देखिए रोड्स का क्लासिफिकेशन नेशनल हाईवेज एनएच कहते हैं जिसको, स्टेट हाईवेज एसएच कहते हैं, मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड और रूरल रोड्स का क्लासिफिकेशन आपको देखने को मिल रहा है। अब आते हैं एक एक करके नेशनल हाईवे पे पहले चलिए। तो नेशनल हाईवे क्या है? ये सबसे प्रमुख मेन शहर, यू नो, शहरों को कनेक्ट करने वाले हाईवेज होते हैं, मेन रोड्स हैं जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट इसको देखता है, राइट, इसको नेशनल हाईवे कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए दिया गया है length of national highway increase from 19,700 to, अब देखिए यहाँ पे 1,36,000 से ऊपर जा चुका है ये 2020 में। और अभी आप जब देख रहे हैं इस वीडियो को तो हम 2024 में हैं और ये अभी और ज्यादा आपको अगर रिसेंट डेटा देखेंगे तो बढ़ चुका है। अब इंपॉर्टेंट बातें यहां देखिए मैंने हाईलाइट कर दी है कि नेशनल हाईवे जो है कॉन्स्टिट्यूट करता है 2% of the total road length and carry 40% of the road traffic. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान रखिएगा इसको। और नेशनल हाईवे अथॉरिटी जो है वो 1995 में बना, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ सरफेस ट्रांसपोर्ट के अंदर काम करता है, ये सारी चीजों को देखता है। अब यहाँ पे इंडिया का रोड नेटवर्क का 2020 रिपोर्ट दिया है, लेंथ दिया है, इस डेटा को आप जरूर देखिए एक बार, राइट। ये मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट से आपको मिलेगा, उनके वेबसाइट पे भी आप चले जाइए, वहां भी आपको देखने को मिलेगा। तो नेशनल हाईवे का डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स अगर आप देखेंगे तो इसमें दो मेजर नाम कभी मत भूलिएगा, एक है गोल्डन क्वाड्रिलैटरल। गोल्डन क्वाड्रिलैटरल यानी ये चतुर्भुज आप देखते हैं ना, चार जगहों को ऐसे करके कुछ कनेक्ट करने का, राइट। तो ईस्ट है, नॉर्थ है, वेस्ट है, साउथ है, राइट। ये कनेक्टिविटी इंडिया को हम देने का कोशिश है इसमें। तो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता जो हमारे मेट्रो सिटीज हैं ओरिजिनल चार, ये इनको कनेक्ट करने के लिए बनाया गया प्रोग्राम है। फिर यहाँ पे north south and east west corridor है, तो जम्मू एंड कश्मीर को कन्याकुमारी से लगाने के लिए, राइट। अब देखिए यहाँ पे क्रिएट किया गया 4000, इसका लेंथ है 4076 किलोमीटर। और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर जो है, आप सिलचर है आसाम में, वहां से पोरबंदर है गुजरात में, 3640 किलोमीटर, ये है आपका कॉरिडोर। तो ये मेजर है प्रोग्राम्स नेशनल हाईवे के, राइट। इसके अलावा आप देखिए स्टेट हाईवेज, तो अब ये स्टेट हाईवेज जो है वो 4% कंट्रीब्यूट करता है total road length of the country को, और इसमें स्टेट हेडक्वार्टर जो होता है, राइट, उसको कनेक्ट करते हैं स्टेट के और छोटे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से। अब डिस्ट्रिक्ट रोड पे आ जाइए, तो डिस्ट्रिक्ट रोड में देखेंगे ये 14% है total road length of the country का, और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को रूरल रोड्स के साथ कनेक्ट किया जाता है। तो रूरल रोड्स कितना इंपॉर्टेंट है, अब इनके परसेंटेजेस तो आपने देखे, आपको लगता होगा कि रूरल रोड्स का इतना इंपॉर्टेंस नहीं होगा, लेकिन गौर करिए 80% of the total road length in India ये रूरल रोड्स ही है। तो इसके लिए कहते हैं कि गांव का विकास बहुत जरूरी है, रूरल रोड्स का कंडीशन ठीक करना बहुत जरूरी है, राइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और इसमें आप देखेंगे कि ये इन्फ्लुएंस होता है नेचर से और टेरेन से, कि क्लाइमेटिक कंडीशन कैसी है, टेरेन कैसा है, ऊबड़ खाबड़ जमीन है, स्लोप का एंगल क्या है, ये बहुत मैटर करता है। अब देखिए यहाँ पे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का भी जिक्र किया गया है, ऐसे बहुत सारी योजनाएं जो रूरल एरियाज में चलाई जाती हैं। अब कुछ अदर रोड्स भी है जिसको हम बोल सकते हैं स्ट्रेटेजिक रोड्स। अब ये स्ट्रेटेजिक रोड्स मतलब डिफेंस के लिए, तो देखिए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन BRO है ये, राइट। इसको ब्रो भी बुलाते हैं बहुत लोग फनी वे में। तो ये ब्रो जो है ना हमारा बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, ये 1960 से ही एक्टिवेटेड है, और खास करके Indo China war, Indo Pakistan war, India के जो बॉर्डर एरियाज वहां के रोड्स को स्ट्रेंथन करना, डिफेंस के लिए तैयार करना, ऑल सीजन कनेक्टिविटी देने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो सबसे फेमस जो इसमें आप देखेंगे, अगर आप मनाली से लेह जाने की बात करते हैं तो ये इसके थ्रू आप देखेंगे, ये 4270 मीटर्स ऊपर लगा बना हुआ है सी लेवल से, और अभी रिसेंटली यहाँ पे अटल टनल बना है रोहतांग वाला, जो आप देखेंगे इसको कनेक्ट करने के लिए, राइट। तो ये यहाँ पे दिया गया है कि इसको ऑल सीजन कनेक्टिविटी के लिए बीआरओ ने क्रिएट करवाया, और ये पीर पंजाल रेंज के अंदर आता है रोहतांग टनल। पहले रोहतांग पास के थ्रू जाना पड़ता था, वो बहुत डिफिकल्ट होता था, स्नोफॉल में बंद हो जाता था, राइट। तो ये सारी बातें हैं। अब कुछ बातें और करते हैं कि जैसे ये भारत माला प्रोजेक्ट है या सागर माला प्रोजेक्ट है, ये जो प्रोजेक्ट्स हैं इनके नेम जरूर याद रखिए। जैसे ये एक अम्ब्रेला स्कीम है किसके लिए, development of state roads, right, coastal border areas के लिए, बैकवर्ड एरियाज को कनेक्ट करने के लिए, रिलीजियस एंड टूरिस्ट प्लेसेस को कनेक्ट करने के लिए, राइट। तो देखिए सेतु भारतम परियोजना कहते हैं इसको, which is for construction of about 1500 major bridges, 200 rail over bridges. तो ये जो चीजें हैं ये इकोनॉमिक सर्वे को आप पढ़ेंगे तो मिलेगा आपको, यहाँ दे दिया गया है, राइट। अब रोड के बाद चलते हैं, मेजर हमारा सेक्टर है रेलवे सेक्टर। अब रेलवे जो है, अगर आपको याद हो कि रेलवे का डेवलपमेंट तो हुआ 1830s में, लेकिन इंडिया में 1850s में ये आ चुका था। तो आप देखिए हमारे जो महात्मा गांधी जी हैं उन्होंने कहा कि railways brought people of diverse cultures together to contribute to India's freedom struggle. तो इनका कहना था कि इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल में रेलवेज का योगदान बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो हो सकता है कभी ये क्वेश्चन आ जाए कि discuss the importance of Indian railways in freedom movement, right, ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। तो इसको भी आप देख सकते हैं। अब 1853 में बॉम्बे से थाने तक 34 किलोमीटर का पहला रेल ट्रैक बना। लेकिन आपको अगर ये लगता हो कि ये हमारे लिए बनाया गया, ऐसा नहीं था। ये बॉम्बे टू थाने जो बना वो बेसिकली लेबर कॉरिडोर था, मतलब लेबर को बॉम्बे तक लाना था। बॉम्बे में जूट मिल बनाया गया, तो जूट मिल में जो लोग लेबर काम करेंगे वो सबर्ब्स में, रूरल एरिया में रहेंगे, वहाँ से उनको लाया जाएगा और सामान भी लाया जाएगा। तो मेनली सामान के लिए और बाद में लेबर सप्लाई के लिए यूज होने लगा। तो आज अगर आप बॉम्बे जाते हैं, जो आज मुंबई है, तो आप उसके सबर्ब्स में जो ये देखते हैं, जो मुंबई लोकल लाइफलाइन हो गया है, उसके साथ साथ आप कितने सारे सेटलमेंट्स देखते हैं। अब वो कैसे नाम से आप जानते हैं, अंधेरी, बांद्रा, ये जो वर्ड्स हैं आप सुनते हैं, ये सब पहले लेबर टाउन्स की तरह डेवलप हुए थे, अब ये कितने पॉश एरियाज हो चुके हैं। तो ये सब चीजें हैं जो आप देखते हैं हिस्ट्री में। अब आते हैं कि इंडियन रेलवे जो है, यहाँ पे लेंथ देखिए 67,956 किलोमीटर, राइट, ये 2019-22 का डेटा है। अब रीसेंट डेटा देखेंगे तो इसमें और ज्यादा डेवलपमेंट हुआ है, 16 जोन्स हैं। अब कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्या करते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में ना रेलवे जोन और हेडक्वार्टर को ऐसे मिक्स एंड मैच करके दे देते हैं और बोलते हैं बताओ कौन सा कॉम्बिनेशन सही है। तो थोड़ा सा देख लीजिए, सेंट्रल जोन का हेडक्वार्टर मुंबई सीएसटी, ईस्टर्न का कोलकाता, ईस्ट सेंट्रल का हाजीपुर, ईस्ट कोस्टल जोन का भुवनेश्वर, नॉर्दर्न का देखेंगे तो न्यू दिल्ली, नॉर्थ सेंट्रल का इलाहाबाद है जिसको आप प्रयागराज कहते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न का गोरखपुर है, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर जो है मालीगांव गुवाहाटी वाला, नॉर्थ वेस्टर्न है जयपुर, सदर्न है चेन्नई, साउथ सेंट्रल में देखेंगे तो सिकंदराबाद है, राइट, ये हैदराबाद के पास वाला स्टेशन। फिर साउथ ईस्टर्न में कोलकाता है, साउथ ईस्ट सेंट्रल में बिलासपुर है और साउथ वेस्टर्न में हुबली है, वेस्टर्न में मुंबई चर्च गेट वाला और वेस्टर्न सेंट्रल में जबलपुर है। ये 16 जो है आपको ध्यान में रखना चाहिए, रेलवे जोन और उसके हेडक्वार्टर। इसको और बेहतर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, मैप के ऊपर पॉइंट करके प्रैक्टिस करके रख सकते हैं। अब बात करते हैं कि ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज जो हमारे यहाँ रेलवे चलती है उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंस है। तो ब्रॉड गेज का होता है 1.676 मीटर जो होता है रेलवे ट्रैक के बीच का लेंथ होता है, राइट। अब मीटर गेज को देखिए, ये 1 मीटर होता है और 63,950 था ये 19-20 तक। अभी ये जो है 24,000 किलोमीटर था, राइट, 19-20 तक। और नैरो गेज जो है वो 0.762 है, मतलब 1 मीटर से भी कम है दोनों ट्रैक के बीच में गैप। तो ये 0.6 या 0.7 ये वाला रेंज है। ये 1600 किलोमीटर ही है। अब ये कन्फाइंड हो गया है सिर्फ हिली एरियाज में, छोटे एरियाज में, ज्यादातर हमने ब्रॉड गेज ही बना दिया है।
अब बात करते हैं इंडियन रेलवे का कि ये जो लॉन्च किया extensive programme to convert metre and narrow gauge to broad gauge, इसमें आप देखेंगे अब क्या हो गया, स्टीम इंजन और इलेक्ट्रिक इंजन का इस्तेमाल होने लग गया, जो कि इसके एफिशिएंसी को और हॉलेज कैपेसिटी को बढ़ाता है, एडवांटेज देता है आपको लंबे डिस्टेंस में किराया कम लगने का और सामान को ट्रांसपोर्ट करने का। इसको हॉलेज कहते हैं, ये वर्ड याद रखिएगा। Haulage is the commercial act of transporting goods by roads और रेलवे, राइट। तो हॉलेज कैपेसिटी बढ़ाता है, राइट, एनवायरमेंट को इंप्रूव करता है। तो ये सब चीजें हैं। पहले कोयला इंजन था तो बहुत पोल्यूटिंग था, और मेट्रो ने तो और रिवोल्यूशनाइज कर दिया, और सीएनजी भी आ गया, तो इससे आप देख सकते हैं कितनी ज्यादा आप एनवायरमेंट फ्रेंडली इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं। अब इसमें एक केस स्टडी जरूर देखिए कोंकण रेलवे का। कोंकण रेलवे इंडिया में बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि कोंकण रेलवे जो है अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टेरेन में वेस्टर्न घाट्स में जाता है, राइट। तो आप देखेंगे it's one of the greatest achievements of you know Indian railway, right. 1998 में 760 किलोमीटर का लॉन्ग रूट है, रोहा है महाराष्ट्र में और मैंगलोर है कर्नाटका में, इसको कनेक्ट करता है। अपने आप में एक इंजीनियरिंग मार्वल कहा जाता है। 146 रिवर स्ट्रीम, नियरली 2000 ब्रिजेस और 91 टनल्स को क्रॉस करता हुआ ये कनेक्ट करता है। एशिया का लार्जेस्ट टनल 6.5 किलोमीटर इसी रूट में आप देखेंगे जो आता है रेलवे को कनेक्ट करने वाला। और यहाँ पे कुछ पिक्चर्स और डायग्राम्स भी एनसीईआरटी में दिया है कि देखिए कैसे रिवर नेविगेशन करते हैं लोग नॉर्थ ईस्ट में, राइट। तो अब देखिए यहाँ पे कि रेलवे जो है ये ब्रिटिश एरा से लेके अब तक हमारे को सेंट्रल एरियाज ऑफ कंट्री से पोर्ट एरियाज तक के लिए जो शुरुआत में बनाया गया वहाँ से शुरू हुआ, और अब ये पूरी इंडिया में इसका नेटवर्क जो है वो मासेस के लिए फैल चुका है। अब आइए वाटर ट्रांसपोर्ट, और शुरुआत में मैंने आपको क्या कहा कि रोड्स नहीं हुआ करते थे। एंशिएंट हिस्ट्री अगर आप देखेंगे ना, रोड्स बहुत कम थे। लार्जली जो थे वो कौन लोग थे? वो लोग थे जो रिवर के अक्रॉस ट्रांसपोर्ट करते थे। इंडिया में रिवर सिस्टम बहुत है, राइट, रिवर बहुत सारे हैं, तो रिवर ही हमारा मेजर थ्रस्ट था इंडिया में, एंशिएंट इंडिया में खास करके लोग नदी के थ्रू जाते थे। अगर आप पुरानी कहानियाँ सुनते हैं, पुराने गाने सुनते हैं, उसमें नदियों का जिक्र सुनते हैं, राइट। और ट्रांसपोर्टेशन थ्रू रिवर कितना इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे जो लोग नायायिक होते थे वो लोग नाव को खे के ले जाते थे, तो उनकी भी कहानियाँ हैं इंडिया में, राइट। तो पहले नाव का जिक्र और एंशिएंट टाइम में आप जो भी लिटरेचर पढ़ेंगे उसमें देखेंगे कि नेविगेशन जो है वो वाटर ट्रांसपोर्ट से ज्यादा था, लैंड ट्रांसपोर्ट बहुत ही कम था, राइट। तो ये फ्यूल एफिशिएंट और इको फ्रेंडली भी था। अब यहाँ पे हम नए तौर पे देखिए तो इनलैंड वाटरवेज और ओशन वाटरवेज बन चुका है। तो इनलैंड वाटरवेज में अगर आप आएँगे तो यहाँ पे देखेंगे नदियों को कनेक्ट करके और इसको क्रिएट करना। लेकिन अब हुआ क्या, जब हमने एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट किया तो नदियों का पानी निकालने लग गए, राइट, और नदियों का यू नो प्रॉब्लम शुरू हो गया कि अब उसमें पानी नहीं होगा तो कैसे यहाँ पे आप ये जाएँगे, तो बहुत कम ही नेविगेबल रिवर एरिया बचा, तो नॉन नेविगेबल हो गया बिकॉज ऑफ एग्रीकल्चरल प्रेशर। अब इंडिया में देखिए 14,500 किलोमीटर का नेविगेबल वाटरवे है और इसमें रिवर, कनाल, बैकवाटर्स, क्रीक सब कुछ है, राइट। और 5685 किलोमीटर मेजर रिवर्स जो है नेविगेबल है, राइट। अब प्रॉब्लम क्या होती है, अगर नेविगेबल रिवर है उसमें टाइम से आप डिसिल्टेशन नहीं करेंगे, उसमें मिट्टी जमती रहती है, सिल्ट जमता रहता है, अगर उसको नहीं हटाएँगे तो उसका डेप्थ क्या होगा, कम हो जाएगा, और कम डेप्थ होगा तो नाव फंस जाएगी उसमें।
तो ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है इसके मेंटेनेंस के लिए। तो हमारे पास इनलैंड वाटरवेज अथॉरिटी जो है 1986 में सेटअप हो गया था और हमारा नेशनल वाटरवेज जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देखती है। तो हमारे पास बहुत सारे नेशनल वाटरवेज का प्लान है। तो एक तो यहाँ पे ऐसे दे दिया गया नेशनल वाटरवे नंबर थ्री, तो पेरियार वाला, केरला वाला एरिया देखिए, कोलम से पेरियार बैक वाटर्स वाला जो है बहुत फेमस है। उसके अलावा आप देखिए national waterway number one Allahabad to Haldia 1620, waterway number two Sadiya to Dhubri 891, right, Kottapuram to Kollam ये है आपका जो अभी हम देख रहे थे 205 किलोमीटर का, right. National waterway number four जो है वो गोदावरी कृष्णा रिवर जो है काकिंदा पुडुचेरी को कनाल से क्रिएट करके बनाया गया 1078 किलोमीटर का। और national high you know national waterway number five जो है, या ब्राह्मणी रिवर देखेंगे विथ मल्टी रिवर, ये डेल्टा चैनल से महानदी और ब्राह्मणी रिवर को यहाँ ईस्ट कोस्ट कनाल पे, तो 588 किलोमीटर का ये है, राइट। तो इन सबको देखिए आप, और इसके अलावा 10 और इनलैंड वाटरवेज हैं। अब यहाँ बैक वाटर्स की बात करते हैं, कडल of Kerala has you know special significance inland waterway. अब famous Nehru trophy boat race जो होता है वल्लम कली, वो यहीं पे ऑर्गेनाइज किया जाता है, तो ये चीज है। अब ओशनिक रूट आइए, तो इंडिया क्योंकि कोस्ट लाइन है 7517 अगर आप देखेंगे आइलैंड्स के साथ मिला के, तो यहाँ पे 185 माइनर पोर्ट्स मेजर पोर्ट्स मिला के है। 95% ऑफ इंडिया का जो फॉरेन ट्रेड है वो इसी के ऊपर डिपेंड करता है। 70% जो है वो वैल्यू ओशन के साथ ही मूव करता है, एयर से नहीं करता, महँगा पड़ेगा। तो एयर ट्रांसपोर्टेशन उसके बाद इसलिए दिया गया है कि 1911 में इंडिया में शुरुआत तो हो गई थी, लेकिन मेजर डेवलपमेंट जो हुआ, ये जो इलाहाबाद से नैनी आप देख रहे हैं 10 किलोमीटर, ये 1911 में ही चला। लेकिन एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया जब बना उसके बाद आप देखिए सवा सौ से ज्यादा एयरपोर्ट है, पवन हंस हेलीकॉप्टर का सर्विस है, राइट, ये सारी चीजें हैं। उसके बाद आप देखिए कि ऑयल एंड गैस पाइपलाइन का कितना योगदान है हमारे कंट्री में। तो ऑयल इंडिया लिमिटेड आप देख रहे हैं ना ये, और ministry of petroleum and natural gas, ये सब एंगेज्ड है इसमें हमारे long distances oil and gas को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। अगर आप देखेंगे तो ये 1959 में एज अ कंपनी हो गया था, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे दिया गया है कि 1157 किलोमीटर का जो पहला कंस्ट्रक्शन हुआ पाइपलाइन का, राइट, नहरकटिया से लेके आप बरौनी तक देखेंगे बिहार में, ये वाला है। अब यहाँ पे रिफाइनरी है बरौनी में। अब कानपुर की बात है 1966 में जो आपका गेल है गैस अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड, ये 1984 में सेटअप हुआ। फिर आप देखिए 1700 किलोमीटर का जो है हजीरा और Vijaypur Jagdishpur HVJ cross country gas pipeline, ये भी गेल वाला है, राइट। ऐसे ही मुंबई हाई और यहाँ पे बसीन गैस फील्ड है, ये यहाँ पे फर्टिलाइजर प्लांट, पावर प्लांट और ये इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स को कनेक्ट करता हुआ। और ओवरऑल इंडिया का जो गैस इंफ्रास्ट्रक्चर है अगर आप देखेंगे एक्सपैंड करता है 10 गुना, 1700 kilometre to 18,500 kilometre cross country pipelines, right. और एक्सपेक्टेड है 34,000 किलोमीटर प्लस हो जाएगा हमारा ये ग्रिड जो है, राइट। इसमें नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को भी इंक्लूड कर रहे हैं। और कम्युनिकेशन नेटवर्क में अगर आप आए ट्रांसपोर्ट के बाद तो ये उतना ही इंपॉर्टेंट है, राइट। शुरुआत में क्या करते थे, लोगों को दौड़ के बोलते थे जाओ, फास्ट रनर्स हुआ करते थे, हॉर्सेस, कैमल्स, डॉग्स, बर्ड्स, इन सब का इस्तेमाल होता था, पिजन्स का इस्तेमाल होता था, आपने सुना होगा।
अब क्या होता है कि ऑफिस, यू नो, ये टेलीग्राफ, प्रिंटिंग प्रेस, टेलीफोन और अब इंटरनेट और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के युग में आप देखिए कितना फास्ट हो गया है। हम जिस मीडियम में पढ़ाई कर रहे हैं आप देखिए उसको, इंटरनेट को, राइट। तो मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन में पर्सनल और मास कम्युनिकेशन, ये दो है कैटेगरीज क्लियर कट। तो पर्सनल में आप ईमेल भेजते हैं, पहले चिट्ठियां भेजते थे, राइट। अब आप इंटरनेट के थ्रू, आप मैसेजेस के थ्रू, आप व्हाट्सएप के थ्रू करते हैं। अब यहाँ मास कम्युनिकेशन में तो इंडिया में 1923 में radio club of Bombay establish होता है। फिर 1930 में, 1930 में इसको इंडियन ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम में इंक्लूड किया गया, ऑल इंडिया रेडियो 1936, जिसको आकाशवाणी किया गया 1957 में। तो आकाशवाणी 1957 में नाम दिया गया था। अब इसमें बहुत सारे चैनल्स हैं, रीजनल से लेके लोकल तक। और टेलीविजन की बात करें तो 59 में आ गया था, लेकिन सिर्फ नेशनल कैपिटल दिल्ली में ही था। लेकिन 72 से फिर फर्दर आप देखिए तो आगे बढ़ा, 1976 में टीवी जो है ये इंडिया रेडियो से हटा के फिर इसको दूरदर्शन कर दिया गया 76। तब से ये फैला गांव-गांव, शहर शहर। और इनसैट जो है Indian national satellite system D D one, ये ऑपरेशनल हो गया, राइट। इसमें कॉमन नेशनल प्रोग्राम्स होते थे। अब बात करते हैं सैटेलाइट कम्युनिकेशन जब तरक्की किया फिर और ज़्यादा रीजनल लेवल पे गया, और अब हम इससे वेदर फोरकास्टिंग तक करते हैं, monitoring of natural calamities, surveillance, border areas, ये सब कुछ करते हैं। और Indian national satellite system and Indian remote sensing satellite system अभी हमारा बहुत ही पावरफुल हो चुका है। तो credit goes to ISRO, right. और इसरो का अगर आप नॉलेज पोर्टल देखेंगे, इसको बोलते हैं भुवन। तो आप भुवन के वेबसाइट पे चले जाइए, आपको बहुत सारे स्टडी मटेरियल्स भी मिलेगा। तो आई आर एस सैटेलाइट्स जो है ये बड़े इंपॉर्टेंट हो गए, इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट आप देखेंगे, राइट। तो इनको देखिए, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर है हमारा एनआरएससी हैदराबाद में, ये सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है। और इनके बहुत सारे रीजनल सेंटर्स भी हैं जहाँ पे टाइम टू टाइम बहुत सारे कोर्सेज भी होते हैं। तो अगर आपको इंटरेस्ट है तो ये कैपेसिटी बिल्डिंग कोर्सेज करवाते हैं। जैसे देहरादून में एक इंस्टीट्यूट है, वहाँ पे जो है I I R S Indian institute of remote sensing, वहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज होते हैं। जिनको इस टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट है वो वहाँ जाके कोर्सेज कर सकते हैं, राइट। तो ये सारी बातें जो हैं ये इस चैप्टर में दी गई थी। तो आप इसको लाइन बाय लाइन पढ़िए, रिवाइज करिए, और अगर आपको इस वीडियो से फायदा मिला तो प्लीज प्रेस लाइक बटन, एक कमेंट जरूर छोड़िए, और अगर आपने शेयर नहीं किया वीडियोस तो प्लीज शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारे इससे इंगेजमेंट बढ़ता है, आउटरीच बढ़ता है, हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना चाहते हैं। तो बेस्ट विशेज, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में।